Congress अध्यक्ष rahul gandhi के सोमवार को दिल्ली में ओबीसी सम्मेलन में दिए गए इस बयान के बाद हर कोई ये जानना चाहता है कि क्या कोका-कोला का ओनर वाकई में शिकंजी बेचता था।
coca-cola कंपनी को शुरू करने वाला एक शिकंजी बेचने वाला व्यक्ति था। वो अमेरिका में शिकंजी बेचता था, पानी में चीनी मिलाता था। उसके एक्सपीरियंस का आदर हुआ, हुनर का आदर हुआ, पैसा मिला, coca-cola कंपनी बनी।
तो आइए हम आपको बताते हैं कि दुनिया की मशहूर कंपनियों को किसने और कैसे शुरू किया। आपको बता दें कि coca-cola दुनिया में सबसे ज्यादा पहचान बनाने वाले ब्रांड में से एक है, जिसे 200 से ज्यादा देशों में बेचा जाता है। coca-cola की शुरुआत 1886 में अमेरिका के अटलांटा में एक pharmacist doctor John S Pemberton ने की थी। पेम्बर्टन ने अमेरिकी सिविल वार के दौरान फर्जी के तौर पर युद्ध में हिस्सा लिया था और उसमें वो बुरी तरह घायल हो गए थे। युद्ध खत्म होने के बाद पेम्बर्टन ने दर्द से राहत के लिए मॉर्फिन का सहारा लेना शुरू कर दिया, लेकिन एक फार्मासिस्ट होने की वजह से उन्हें मालूम था कि मॉर्फिन लंबे वक्त तक लेना उनके लिए खतरनाक हो सकता है और इससे उन्हें नशे की लत लग सकती है। यही वजह थी कि उन्होंने ऐसे ड्रिंक बनाने की सोची जिसमें अफीम ना हो। पेम्बर्टन ने कोकीन, कोला नट और एक और पौधे को मिलाकर एक ड्रिंक तैयार की, जिसे पहले पेम्बर्टन की फ्रेंच वाइन कोला का नाम दिया गया। इस ड्रिंक को बेचने के लिए पेम्बर्टन ने अटलांटा में अपने घर के पास ही एक दुकान को चुना था, जिसका नाम जैकब्स फार्मेसी था। पेम्बर्टन वहां अपने सिरप को जग में लेकर जाते और उसे सोडा के साथ मिलाकर बेचा करते थे। लोगों को यह ड्रिंक खूब पसंद आई। इस ड्रिंक को coca-cola का नाम पेम्बर्टन के अकाउंटेंट ने दिया था। हालांकि दुनिया के इस मशहूर ड्रिंक की खोज करने वाले पेम्बर्टन को इसका कुछ खास फायदा नहीं हुआ। 1888 में पेम्बर्टन का निधन हो गया। इससे पहले ही वो अपनी कंपनी को बेच चुके थे। एसा कैलेंडर नाम के एक बिजनेसमैन ने coca-cola की ताकत को पहचाना और coca-cola को इस मुकाम तक पहुंचाने में सबसे बड़ी भूमिका अदा की। आज coca-cola दुनिया में इतनी मशहूर है कि उसकी खपत दुनिया में इतनी होती है, अगर सारी बोतलों को एक लाइन में लगा दिया जाए तो ये लाइन चांद तक 1617 बार जाकर लौट सकती है। Viral Kida news.